ये आकाश्वाणी दिल्ली है क्रिप्या हमारे अगले प्रसारण की प्रतीक्षा कीजिए ये आकाश्वाणी है रूपकों के अकिल भारतिय कारिक्रम में प्रस्तुत है रूपक योगीश्वर विवेका नंद मूल लेखक डॉक्टर रामधारी सिंग दिनकर प्रस्तुत करता डॉक्टर संजे सिंग वर्मा तो लीजी सुनिए रूपक योगीश्वर विवेका नंद उननेस्वी शताब्दी बौधिक कोलाहल का काल था ये लगभक वैसा ही समय था जैसा भगवान बुद्ध के ठीक पहले गुजरा था ये वो समय था जब आधी भौधिक विचारों के तेज के सामने आध्यात्मिक विचार मंद पढ़ते जा रहे थे पश्ची में जगत सांसारिक सुखों के भोग में लिप्त था और पूर्वी देश अपने धर्म के असली स्वरूप को भूलने लगे थी ठेक इसी समय ये ये आधिभौतिकता और बुधिवाद के प्रचार से भारतवासियों के परंपरागत विचारों को बड़े जोर का धक्का लगा और सारा का सारा नवशिक्षित समुदाए एक गहरी अनास्था एक भयानक शंका से ग्रस्थ हो उठा उन्नीस्वी सदी का पुनर जागरण आंदोलन मानो भारत के लिए एक सांस्कृतिक पुनर जीवन का संकेत था जहां एक ओर राजा राम मोहनराई, केशव चंडरसेन, हेंडरी विवियन डिराजियो, दिवेंद्र नाट्यगोर और स्वामी रामकृष्ण परम्हंस जैसे तत्व ज्यानी, सामाजिक सुधारों के सूत्रधार बने वही स्वामी दयानंद, एनी बैसंट, सरसयद एहमत खान, गोविंद महादेव रानादे, महात्मा जोतिबा फुले और विवेका नंद जैसे युक द्रश्टाओं ने कथित धार्मेक सांस्कृतिक कोलाहल की प्रतिक्रिया स्वरूप एक नए भारत के निर्मान का संकल्प लिया, स्वामी विवेका नंद ने प्राचीन भारतिय दर्शन वेदांत और अध्वैत को नए ठंग से परिभाशित किया, जवाहलाल नहरू विश्विद्धाले के दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर डॉक्टर अजय वर्मा प्रिस्थति करन करने की आवशक्ता महसूस होई, क्योंकि उस समय जब means of transport बदल गया था, दूसरे देशों में जाना संभव था, तो ये विदान्त philosophy या जो यहां भारत के दर्शन थे, उनको एक नए भाशा में दुबारा से systematize करना, compile करना, और अब ना केवल भारतिय द कारे कुशलता के साथ, बहुत distinction के साथ इस कारे को संपन किया. कौन सा मार गहे, उन्होंने योरोब के समस्त दर्शन को चान डाला, तेजस्वी विद्वानों की संगती की, ब्रह्म समाज के वे सदस्य बने, किन तो शान्ति उन्हें कहीं भी नहीं मिली, धार में क्रिणा से वे इतनी बेचैन हो उठे, कि उन्होंने अपने पिता से कह द कुछ धर्म प्राप्ति करने के इच्छा है, तो व्यर्थी अनेक स्थानों में भटकने से कोई लाब नहीं होगा, सीधे दक्षनेश्वर में श्री रामकृष्ण के पास चला जा, किन्त श्री रामकृष्ण से नरंद्रनाथ का पहला साक्षातकार अकल्पित रूईति से ह हुआ, बात ये हुई कि स्री रामकृष्ण के एक भग्त, स्री सुरेश-्चंज मित्र नरंद्रनाथ के पढोस में ही रहते थे, एक दिन ऐसा हुआ, कि स्री स्री सुरेश-चंज के घर-पथारे, और स्री सुरेश-चंज नहीं, और किसी गवये को न पाकर पढोस के विश् कितना सुन्दर कैसा ते दीप्पिमान मां जगदंबा का सिंग है कोई गाना याद है बेटा हां महराज दो चार बंगला और हिंदी के गीत जानता हूं तो सुना न कोई गीत मुण चलो नी जने के ताने मुण चलो नी जने के ताने संशारो विदेशे विदेशी रो बेशे प्रम कैनो अकारने मुण चलो नी जने के ताने मुण चलो नी जने के ताने कितना सुन्दर कंठ है कितना भाव विभूर होकर गाता है पेटा क्या एक दिन शेग्र ही वहां दक्षनेश्वर आ सकोगे हां महराज आऊंगा उस पहली मुलाकात में और कोई बात नहीं हुई नरंद्रनाथ के भीतर अध्यात्मिक जुग्यासा आग के समान धदक उठी थी वे ईश्वर के दर्शन पाना चाहते थे एक दिन सी व्याकुलता में वे महर्शी देविंद्रनाथ ठाकुर के समक्ष आ खड़े हुए और उनसे पूछ बैठे महराज आपने ईश्वर को देखा है महर्शी भला क्या उत्तर देते उनके मुक्से केवल ये निकला बेटा तुम्हारी आखें योगियों किसी लगती हैं और स्री राम कृष्म के दर्शन करने को नरंद्रनाथ जब दक्षनेश्वर गये तब स्री राम कृष्म से भी उन् हाँ बेटा मैंने इश्वर को देखा है तुम्हें जिस थरह प्रत्यक्ष देख रहा हूं इससे भी कहीं अधिक स्पष्ट रूप से उन्हें देखा है क्या तुम भी उन्हें देखना चाहते हूँ यदि मेरे कहे अनुसार काम करो तो तुम्हें भी दिखा सकता हूँ नरंद्रनाथ को लगा मानो अधेरे में भटकती हुई नाव को कहीं रौशनी मिल गई आखिर ये एक व्यक्ति तो मिला जो इश्वर दर्शी होने का दावा करता है श्री राम कृष्ण ने उस तिन भी नरंद्रनाथ से किसी गाने की फरमाईश की और उस तिन नरंद्रने उन्हें किसी मुस्लिम सूफी कवी का एक गीत सुनाया तुझ से हमने दिल को लगाया जो कुछ है सो तू ही है एक तुझ को अपना पाया जो कुछ है सो तू ही है स्वामी रामकृष्ण परम हन्सवारा प्रदान की गई शिक्षाएं ही मुलतह स्वामी विवेका नंत के दर्शन का आधार बनी दिल्ली विश्व विदाले में इतिहास की प्रवक्ता डॉक्टर संदीप चाटजी और उनसे वो इतना प्रेवित हो गया कि विवेका नंत बाद में कहा कि मैं जो भी कुछ बोलता हूं जो भी कुछ कर रहा हूं मैं कहता हूं सभी आफ्टों की जड़ धर्म है धर्म के कारण जितना रत्पात हुआ है उतना रत्पात सामराज बनाने के लिए भी नहीं हुआ होगा मैं नहीं मानता जो आदमी धर्म की राह पर चलेगा वो क्या हिंसा करेगा उत्पात करेगा अन्य धर्म वालों के साथ जोर जबर्दस्ती बरतेगा सपश्ट है कि जिन लोगों ने धर्म के नाम पर जाते की है वो किसी भी अर्थ में धर्मिक नहीं थे मगर संसार में इतना जो धर्मिक द्वेश फैर रहा है उसका भी कोई समाधान इन धर्माचारियों ने दिया है औरों की बात में नहीं कह सकता किंत परमहंस रामकृष्ण के जीवन से जो शिक्षा निकाली जा सकती है वो ये है कि सभी धर्म समान है उन्होंने बारी-बारी से इसलाम की भी साजना की है इसाईयत के मार्ग से भी सिध्ध प्राप्त की है वे प्रतिमा को ही पूझते हैं और अद्वईत के भी आचाली है उनके पास केवल प्रतिमा पूझकी नहीं जाते बलकि प्रताप चंद मजूमदार और केशव चंद्रसेन के समान निराकारवादी भी हाज चोड़े बैठे रहते हैं दक्षणेश्वर इस युग का असली धर्मधाम है और परमहंस रामकृष्ण ही इस युग के अवतार हैं क्योंकि वे सभी धर्मों के बीच समन्वय का उप्तेश देते हैं सुना हैं आजकल नरेंदर नाथ भी ब्राहम समाज में कम दक्षणेश्वर कुछ अधिक जाने लगा है जी नहीं नरेंदर नाथ की आत्मा अब दक्षणेश्वर में ही बसती है ब्राहम समाज में जाना तो उसने कपका छोड़ दिया आश्चरी की बाद, नरेंद्र कैसा कट्टर तार्किक है, नास्तिकों या संदेहवादियों से वो किस बात में भिन्न है, पता नहीं, परमहंस देव ने उस पर क्या जादू कर दिया, कि अब समय पाते ही, वो सब छोड़कर दक्षनेश्वर की राख पकड़ लेका। घरे सोने की पहचान आग में होती है, और पुरुष की जाच भगवान विपत्तियां भेज कर लेते हैं, नरेंद्रनाथ अपनी साधना के पत पर खुप्रगती से आगे बढ़ रहे थे, कि अचानक उनके पिता का देहान थो गया। और तुरन तवस्था ये हो गई, कि जिस परिवार का मासिक व्यए एक हजार रुपे था, उसके लिए हर महीने थीस रुपे जुटाना भी कठिन होने लगा। सानसारिक विश्यों से उदासीन नरंद्रनात एक आएक दरिद्रता के कठोर आघात से चौक पड़े। अनेक निराशाओं के बाद उनके मन में ये विजार आया। क्यों नहीं श्री राम कृष्ण से कहूं कि वे अपनी माता से प्रार्थना करें और कहें कि नरंद्र के परिवार के संकटों को दूर कर दो। किन्तु श्री राम कृष्ण का विजार हुआ कि ऐसी प्रार्थना मंदिर में जाकर नरंद्र को खुद करनी चाहिए। निदान नरंद्रनाथ काली के मंदिर में गए, किन्तु अपनी आर्थी कठनाईयों की बात उनके मुख से नहीं निकल पाई, उल्टे काली से प्रार्थना करते हुए विक्यने लगे, मा, विवेक दो, वैराज्य दो, ज्ञान दो, भक्त दो, माता, तुम्हारे क्रिपा से सदा ही तुम्हें देख सकूँगी। सन 1886 इस्वी की 16 अगस्त को श्री राम कृष्ण ने समाधी ले ली, और सभी गुरु भाईयों के साथ नरंद्रनाथ का जीवन अंधकार पूर्म हो गया। कहा तो श्री राम कृष्ण के सानिध्धि में शिष्ष अपने को सदेह आध्यात्मिक्ता की गोद में आसीन पाते थे और कहा अब प्रकाश की कोई किरण भी दिखाई नहीं देती। निदान बाल ब्रमचारियों का ये दल तीर्थाटन के बहाने इधर उधर विकीरन होने लगा और स्वेम नरंद्रनाथ बिना किसी साधन के भारत प्रमन को निकल पड़े। सन्यासी विवेका नंद ने तकरीबन पांच साल उत्तर में हिमाले से लेकर और दक्षुन में केरल तक की यात्राएं की और ततकालीन भारत को साक्षात अपने अंतरमन से महसूस किया। रामकृष्ण मिशन आश्रम दिली के सचेव स्वामी शान्तात्मानंद। अध्यात में किदा के माध्यम में हाँ, एक दन प्रभात काल में समुद्र तक पर खड़ा, मैं तरंग माला का नृत्य कौशल देख रहा था। एका एक मन में ये बात आई, किस विक्षुब्द समुद्र को लांग कर मुझे किसी सुदूर विदेश में जाना होगा। पर अंतु पता नहीं ये कैसे संभव होगा। किन्तु ये स्वप्न संभव हो गया। सन 1893 में कुलंबस के अमरीकानु संधान की चतुरत शत्वार्शिक मनाने के लिए शिकागो शहर में एक विश्व मेला का आयोजन किया गया था। उसी मेले में एक धर्म संसद का भी आयोजन किया जाने वाला था। अतेव स्वामी जी के सभी प्रशंसक उनसे ये कहने लगे कि हिंदु धर्म का प्रतिध्य करने के लिए आपको इस संसद में आवश्य जाना चाहिए। स्वामी जी ने आत्म विश्वास के साथ कहा। मैं इस संसद में अवश्य जाऊंगा क्योंकि ये धर्म संसद केवल मेरे ही निमें तायोजित होने जा रही है। उनके इस आत्म विश्वास का उचित्त तब प्रकट हुआ जब स्वामी विवेकानंद शिकागो पहुचे और धर्म संसद के मंच पर आसीन हुए। पहले दिन उनका भाषन अन्त में इसलिए रखा गया कि वे सभी वकताओं से उम्र में छोटे और लगभग अजनवी महमान थे। किन्तु दूसरे दिन सुन का भाशन अंत में इसलिए रखा जाने लगा, कि जनता उन्हीं को सुनने के लिए अंत तक बैठी रहती थी। जब स्वामी जी मंच पर खड़े हुए, उन्होंने सभा को संबोधन करते हुए जैसे ही ये कहा, अमेरिका निवासी बहनों और भाईयों। सामप्रदाइकता, धार में एक द्वेश और कटरता ने इस खूबसूरत धर्ती को बहुत दिनों से जकड़ रखा है। इन शक्तियों ने धर्ती पर मार काट मचाई है, उसे बार बार खून से शराबोर किया है। अगर इन शक्तियों ने अपने सर नहीं उठाये होते, तो संसार आज की अपेक्षा अधिक उन्नत और अधिक सौंदर ये युक्त होता। मगर इन शक्तियों की आई अप समाक्ति पर है। आओ, आज ही हम सामप्रदा एक द्वेश और कटरता की मृत्ति की घोशना कर दे। और ये एलान कर दे कि आज से कोई भी व्यक्ति, कलम या तलवार से, दूसरे के धर्म पर, दूसरे के पंथ पर आघात नहीं करेगा। कोई व्यक्ति या जाती, दूसरों से विच्छिन होकर जीवित नहीं रह सकती। आदान प्रदान जगत का नियम है। भारतवर्ष के पास जो कुछ है, उसका प्रचार सारे विश्व में होना चाहिए और बदले में दूसरे लोग जो कुछ देंगे, उसे ग्रहन करने को भ धर्म संसद में, जब स्वामी ने जयगोश किया कि मैं आपको समस्त धर्मों की जननी और दुनिया की सबसे पौरानिक भिक्षकों की धर्ती तथा विभिन धर्म संप्रदाय मानने वाले लाखों हिंदूओं की तरफ से धन्यवाद देता हूं, तो उपस्तित हजारों अक्यों से मानुत तमाम शोताओं को मंत्र मुग्द कर दिया, स्वामी शांतात्मानन्द जाएगा उनका बाते बिल्कुल गलत है, आए पीटी देट परसन, वो तिंक्स एर इस रिलिजिन विल सर्वाइब और दे एक्सपंस अव अबरी अधर रिलिजिन स्वामी जी का अमेरिका प्रवास पश्चिम में पूर्व की एक नई छवी का उदखाटन था जवाहलाल नहरू विश्व विद्याले के दर्शन शास्त्र के प्रफेसर डॉक्टर अजय वर्मा की जाती थी वह उससे बिलकुल अलग हमारे पास विचारों की दर्शन की बहुत स्वस्त परंपराएं थी और उनको बस केवल नई भाशा में गढ़ने तक का का किया जाना था जो विवेका नंद ने इस कारे को संपन किया था जिस प्रकार से विवेका नंद जी ने सरल सुल्जे भाव से मानव की एंग्जाइटी को उन्होंने सामने रखा और स्पिरिच्वलिजम और मैटीरियलिजम का जिस्ता से बैलेंस धंग से उन्होंने एक उसकी पिक्चर उस समाज के सामने जो सिफ मैटीरियलिस्टिक चीज जूजने में असफल हो रहा था, उसको ये नहीं रोशनी, एक नहीं राह विवेकार्नन जी के भाशर्ट से उनको मिली और इसी के नतीजा ये निकला, मैंसिब फॉलोइंग खाली, यूएस में ने यूके अन इलाकों में हुई, क्यूंकि स्पिरिच्वलिजम और मेटिरिलिजम का एक कंस्ट्रक्टिव बैलेंस विवेकार्नन जी ने मानो समाज के साथ। भारत से विदेश वे धर्म दूद के रूप में गए थे, किन्तु भारत वे क्रांती दूद बनकर वापस आए, कुलम्बो से मदरास तक उन्होंने जिस उत्बोधन मंत्र का उत्गोश किया, वो ये था आगामी पचास वर्षों तक तुम्हें केवल जननी जन्मभूमी के आराधना करनी है, और सभी देवताओं को तब तक के लिए भूल जाओ, दूसरे जितने भी देवता हैं, सोय हुए हैं, इस समय तुम्हारा एक मात्र देवता, तुम्हारा राश्ट्र है, तुम लोग न पशुक तुम्हारे एश्ष्वर हैं, और तुम्हारे स्वधेश्वासीगणही तुम्हारे प्रधम उपास से हैं, स्वामी जी संत और महात्मा थे, उन्होंने राजनीत की ओर जहांका भी नहीं था, किन्तो भारत का राश्ट्री ये तेज उन्हें के उध्गारों से प्र अब भारत को कोई विदेशी शक्ति दास्ता में नहीं रख सकेगी, क्योंकि ये भीम काई दैत्ति अपने पावों पर खड़ा हो रहा है 1897 में स्वामी जी ने राम कृष्ण मीशन की स्थापना की और विसन्यासियों का एक ऐसा संग बनाने में निरत हुए जो दुखी मालाउता की सेवा करने में समर्थ हो प्राणी मात्र के उत्थान को आध्यात्म से जोड़ने का एक दूर दर्शी प्रयास था राम कृष्ण मीशन की स्थापना स्वामी शान्तात्मानंद सवामी शान्त चार साल करिब-करिब अमरिका में रहे उसकी अंदर उनने देखा एह देश का इतना प्रगती उसके अमूल कारण है संग घटिक रूप में बहुत काम कर पाते हैं वापस आके सोचा ऐसे में एक संगटन में भी स्थापना करूं, उसकी माध्यम में भारत की पुनर निर्मान, पुनर घटन संबाव है। रामकिश्णा मिशन की सामने उन्होंने दो आदश रखा, आत्मनों मुक्षार्तम जगत हिताये चे। जो अध्यात्मिक दिशा में आगे चलना चाहते हैं, सब तो अपना मुक्ष के लिए काम करेंगे। सिले आत्मनों मुक्षार्तम लेकिने कि माध्यम क्या होगा, साथ साथ जगत हिताये चे, जगत की कल्यान। स्वामी विवेका नंदने भारतिय दर्शन और आध्यात्म को प्राणी मात्र के कल्यान से जोड़ा और परंपरागत संतों से हट कर एक नई छवी प्रस्तुत की। डॉक्टर अजय वर्मा तो सबसे पहले तो उन्होंने एक पुरानी इसधारना को तोड़ा कि हिंदू धर्में जो माना जाता है कि वान्य प्रस्त जीवन में आपको दर्शन के वे विश्या में सोचना चाहिए। उससे विप्रीत दर्शन में उनकी रूची बहुत पहले से ही हो गई और उसके बाद बड़ी यूवा वस्ता में ही वे ग्यान को प्राप्त हुए। विवेका नंद से पहले हिंदू परंपरा के जो अन्य संत थे वो बहुत से समाजिक विश्यों के बारे में इतना बात नहीं कर रहे थे जैसे गरीबी जैसे की कास्ट सिस्ट्रम के यहाँ पर जिस प्रकार से कास्ट के रूप में भेदभाव होता है उन्होंने इसकी बहु अचीन वेदान्त दर्शन को नए प्रकार से परिभाशित वस्थापित किया दिल्ली विश्विद्याले में इतिहास की असोशेट प्रफेसर डॉक्टर नीर्जा सिंग् और यह सोशल साल्वेशन कैसे होगा जबकि गरीबों के लिए काम करके और यहीं गांधी जी को भी इंफ्लूएंस किया जहां पर गांधी जी दरिद नारायन की बात करते हैं 1899 इस्वी के जून महीने में स्वामी जी फिर विदेश प्रमन को निकल गए इस बार भी विदेशों में उनके प्रवचन और व्याख्यान अबाद गती से चलते रहे बलकि जूँ जो उनकी आयू बढ़ती थी उनकी आत्म दान की उमंग तीवर से तीवर तर होती जा रही धीरे धीरे उन्हें ये आभास होने लगा कि मेरा कारीकाल समाप्ती के पास पहुँच रहा है 1911 की 18 अप्रैल को अपनी एक शिश्या को पत्र में उन्होंने लिखा था मैं अच्छा हूँ मानसिक स्वास्त बहुत अच्छा है युद्ध में हार जीत दोनों ही हुई अब बोरिया बस्तर बांद कर उस महान मुक्तिदाता की प्रतिक्षा में बैठा हूँ अब शिर्फ पार करो मुरी नईया सन 1911 की 9 दिसंबर को स्वामी जी अचानक भारत लोट कर बेलूर मठ पहुँच गए गुरु भाईयों ने बड़े प्रेम से उनका स्वागत किया फिर वे देशाटन को निकले और लोगों के बीच अपना संदेश बिखेरते रहे स्वामी विवेका नंद के दर्शन को नव वेदान्त के नाम से जाना जाता है डॉक्टर संदीब चाटजी सन्यास की दिख्षादी क्योंकि जहां एकता की बात होगी जहां समत्यों की बात होगी वहां पर आपसी विवेत तो हो ही नहीं सकता है तो वेदान्त का जो मूल संकल्पना है उसको नोने बास्तविक धरातल पर ला दिया युवाओं के सामने स्वामी जी ने एक नया आदर्श रखा और उनकी सोच को एक नई दिशा दी, डॉक्टर नीर्चा सिंग युवाओं के लिए सबसे बड़ी बात तो ये की की मूल्य दिये, गोल लाइफ का क्या होना चाहिए सबसे पहले उनको प्रेरित किया कि तुम अपने पुराने जो अपने गौरव में इतिहास को मद भूलिये, अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए, अपने मुल्यों के लिए सजग रहिए, त्याग कीजिए, अग्रसर होईए प्रव का ये चर्पदाश्च्र दास, स्री राम कृष्ण का ये अपराजे ये संदेश वाहक, अब अपने भीतर क्लांती का अनुभाव करने लगा था स्वामे जी क्लांत हो रहे थे, किन्त उनका अधूरा कारी उन्हें बेचैन बनाये रहता था खाट पर लेटे लेटे भी, वे बेचैनी के साथ भारत माता की चिंता में लीन रहते थे आखिर को सन 1902 इसवी की चार जुलाई या पहुँची स्वामे जी उस तिन और दिनों की अपेक्षा कुछ अधिक स्वस्त थे, ठाक और घर बे घूमते हुए वे मंद मंद, चलमन निजनिकेतने वाला वही जर परचित गीत गुनगुनाते रहे पिर वे अपनी शया पर चले गए उनके हाथ में जब माला विद्धिमान थी, रात के नौ बजे उनके मुख से दो बार कराह निकली फिर उनका मस्तक तक ही पर एक और को लुढ़क गया बस योगीश्वर विवेकानंद अनंत निद्रा में सो गए अमा वश्या की अंधकार में जगन माता ने अपने रणकलान्त पुत्र को अपनी कोधी में उठा लिया अभी आप सुन रहे थे रूपक योगीश्वर विवेकानंद प्रस्तुत रूपक डॉक्टर रामधारी सिंग दिनकरद्वारा लिखित वा चार जुलाई 1965 में प्रसारित रूपक स्वामी विवेकानंद पर आधारी थे प्रतिभागी स्वर गोपाल कॉल, राजेश्वर नाथ, सी एस नागर, सी दी पांडे, सुरेंद्र वर्मा, सी एम नागर, राजगुप्त राजीव, आलोक गांगुली, त्रिलोक कपूर, वमन मोहन पहाडी मूल लेखक डॉक्टर रामधारी सिंग दिनकर वाचक स्वर, मनोज मायंड कर और राजश्री त्रिवेदी, प्रस्तुती सहयोग उदै मन्ना, प्रस्तुत करता डॉक्टर संजे सिंग वर्मा यह कारिक्रम केंद्रिय रूपक एकांश द्वारा तैयार किया गया और आकाश्वाणी के दिल्ली केंद्र से प्रसारित किया गया